नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के नक्सल प्रभावित इलाकों में 15 दिसंबर से शुरू होगी सहाय योजना। नक्सल प्रभावित जिलों के लिए 15 दिसंबर को मुख्यमंत्री Hemant Soren सहाय योजना आरंभ करेंगे। बता दें, चाईबासा में आयोजित प्रमंडल स्तरीय आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में सीएम इसका उद्घाटन करेंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत और शहरी क्षेत्र में वार्ड स्तर पर 14 से 19 साल के लड़के और लड़कियों का खिलाड़ियों के तौर पर रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा। यह कार्य बीडीओ नगर निकाय में सीईओ के माध्यम से कराया जाएगा। बता दें, पंजीकरण कर इन खिलाड़ियों का डेटाबेस तैयार किया जाएगा। ग्राम पंचायत और शहरी क्षेत्र में वार्ड स्तर पर फुटबॉल, हॉकी, वॉलीबॉल की अलग अलग टीमों का चयन किया जाएगा। झारखंड में जल्द होगी शिक्षकों की बम्पर बहाली। राज्य में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। बता दें, प्राथमिक से लेकर प्लस टू विद्यालय तक में एक लाख से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। शिक्षक के साथ शिक्षकेतर कर्मियों की भी नियुक्ति की जाएगी। उक्त बातें शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शनिवार को अपने आवास पर आयोजित प्रेस वार्ता में कही। शिक्षा मंत्री ने कहा, फिलहाल कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर कर्मी रखे जाएंगे। उन्होंने कहा कि राज्य के सभी जिला मुख्यालय, प्रखंड मुख्यालय से लेकर पंचायत तक में एक एक अंग्रेजी माध्यम का स्कूल खोला जाएगा। इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रथम चरण में 80 विद्यालय का चयन किया गया है। झारखंड में पारा शिक्षकों को वेतनमान नहीं, पचास फीसदी बढ़ेगा मानदेय। राज्य के चौंसठ हजार पारा शिक्षकों को वेतनमान नहीं मिलेगा। बता दें, राज्य सरकार ने पारा शिक्षकों के मानदेय में बढ़ोतरी करने का निर्णय लिया है। टेट पास पारा शिक्षकों के मानदेय में एक मुश्त पचास फीसदी की बढ़ोतरी की जाएगी, जबकि बिना टेट वाले पारा शिक्षकों के मानदेय में चालीस फीसदी की बढ़ोतरी होगी। बिना टेट वाले पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा भी होगी। इसमें पास करने के बाद उनके मानदेय में अलग से दस फीसदी की बोनस के रूप में बढ़ोतरी होगी। बता दें, यह एक जनवरी 2022 के प्रभाव से लागू होगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने झारखंड पारा शिक्षक सेवा शर्त नियमावली 2021 के प्रारूप में इसका प्रावधान किया है। नियमावली के प्रारूप पर शनिवार की देर शाम शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो और एकीकृत पारा शिक्षकों के साथ वार्ता हुई। पुलिस नक्सली मुठभेड़, घिर गया रविंद्र गांझू दस्ता। झारखंड के गुमला जिले में भाकपा माओवादी के गढ़ बनालात के जुड़वानी केराकोना जंगल में रविंद्र गांझू के दस्ते के साथ पुलिस की शनिवार को मुठभेड़ हो गई। सूत्रों के अनुसार मुठभेड़ के दौरान पाँच से छह बड़े धमाके की आवाज़ सुनी गई। वह रुक रुक कर गोलियां की आवाज़ लगभग एक घंटे तक आता रहा। हालांकि इस मुठभेड़ में दोनों पक्षों में से किसी के हताहत की सूचना अब तक नहीं मिल सकी। बताया जा रहा है कि जैप एवं जगुआर पुलिस बल तीन दिन पूर्व से ही अभियान एसपी के नेतृत्व में गुमला जिले के बनालात इलाके में माओवादियों के खिलाफ अभियान चला रहे थे।
सभी वर्ग के छात्रों को विदेश जाने का मौका देगी झारखंड सरकार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने हजारीबाग में आयोजित प्रमंडल स्तरीय मेगा परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम के दौरान घोषणा की है कि राज्य सरकार सभी वर्ग के छात्रों को उच्चतर शिक्षा के लिए विदेश जाने का मौका देगी और इसका पूरा खर्च उठाएगी। वर्तमान में यह सुविधा सिर्फ अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्रों के लिए है। हाल में ही राज्य से मरांग गोमके पारदेशीय शिक्षा योजना के तहत छह आदिवासी विद्यार्थियों को विदेश में शिक्षा प्राप्त करने के लिए भेजा गया है। हर घर में रोजगार की गारंटी सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि प्रदेश के विकास को खनिज संपदा से आगे नहीं बढ़ाया जा सकता है। खनिज संपदा से प्रदेश को विकास के पथ पर ले जाना संभव नहीं है, बल्कि खेत खलिहान के रास्ते हमने विकास करने का निर्णय लिया है। उन्होंने कहा कि पिछले 20 वर्षों में जो काम नहीं हुआ है अब वो काम हो रहा है। वहीं सभा स्थल पर रोजगार की मांग को लेकर शोर कर रहे युवाओं से मुख्यमंत्री ने कहा कि आइए और मंच से अपनी बात बताइए, हम आपकी ही मदद करने आए हैं। हमारी सरकार की गारंटी है कि आपके घर में एक रोजगार जरूर देंगे। स्वरोजगार के लिए राज्य सरकार ने कई योजना लागू की है। सातवीं सिविल परीक्षा में पास अभ्यर्थी फेल। झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा में अब एक और विवाद उत्पन्न हो गया है। बता दें, इस परीक्षा में उनचास अभ्यर्थी पूर्व में सफल घोषित किए गए थे, अब इन्हें असफल घोषित कर दिया गया है। जेपीएससी ने शनिवार को इन अभ्यर्थियों के क्रमांक जारी करते हुए इसके कारणों को भी स्पष्ट किया। पहले सफल बाद में असफल घोषित अभ्यर्थी में वे ही शामिल हैं जो पूर्व में लगातार क्रमांक से उत्तीर्ण हुए थे। बता दें, जेपीएससी के सचिव के अनुसार प्रारंभिक परीक्षा में शामिल संतावन अभ्यर्थियों को ओएमआर सीट आयोग को नहीं मिली थी, हालाँकि इनकी परीक्षा में उपस्थिति बनी थी। किसान विरोधी है हेमंत सरकार बीजेपी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा कि प्रधानमंत्री ने किसानों को सम्मान दिया है, किसानों के हित के लिए कई योजनाएँ चलाई है। झारखंड के रांची जिले में नामकुम प्रखंड के सिदरौल में आयोजित किसान मोर्चा की कार्य समिति की बैठक में वे बोल रहे थे। बता दें, उन्होंने कहा कि राज्य की Hemant सोरेन सरकार किसान विरोधी है। पूर्व की भाजपा सरकार ने किसानों को प्रति एकड़ पाँच हजार प्रोत्साहन राशि दी थी, जिसे वर्तमान सरकार ने बंद कर दिया। केंद्र ने प्रति क्विंटल बीस सौ तिरपन रुपये निर्धारित किया था, परंतु Hemant सोरेन सरकार बीस सौ पचास रुपये दे रही है, जबकि चुनावी घोषणा पत्र में उन्होंने पच्चीस सौ रुपये देने की घोषणा की थी।
सिमडेगा से गुमला तक 28 हाथियों का झुंड। पाँच दिन पहले झारखंड के सिमडेगा जिला अंतर्गत बानो की ओर से गुमला जिले के बसिया प्रखंड स्थित आर्या के इटाम जंगल में चार बच्चों सहित 28 हाथियों के झुंड ने प्रवेश किया था। हाथियों का ये झुंड अब धीरे धीरे खूंटी जिले के जंगलों की ओर बढ़ रहा है। फिलहाल हाथियों का झुंड कामडारा प्रखंड के पोकला कोडेग सेरा जंगल में है। बता दें, गुमला में हाथियों का झुंड काफी नुकसान पहुंचा चुका है। डीएफओ ने ग्रामीणों से अपील की है कि वे हाथियों को परेशान नहीं करें। झारखंड में कोरोना के 10 नए केस मिले हैं, जबकि 14 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 125 है। भारत में सात हज़ार नौ सौ बानवे नए केस मिले हैं, जबकि नौ हज़ार दो सौ पैंसठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बानवे हज़ार नौ सौ बाईस है।